Hello friends, welcome to Royal Study. दोस्तों, आज के इस वीडियो में आबकारी आरक्षक 2022 की स्पेशल एग्जाम के लिए सामान्य विज्ञान की हमारी आठवीं क्लास ये रहेगी। इससे पहले हम सेवन क्लास तक आपको दे चुके हैं, जिनकी सभी वीडियोस यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट दे देंगे, जहां पर वो सभी वीडियोस आप देख सकते हैं। व्यवस्थित रूप से हमने पूरी प्लेलिस्ट में ऐड कर दी है, आप प्लीज जाकर चेकआउट कर लीजिएगा। क्लियर है? इस वीडियो की पीडीएफ फाइल कहां पर मिलेगी? एप्लीकेशन, टेलीग्राम दोनों जगह पर मिल जाएगी। दोनों जगह पर आप ज्वाइन हो जाएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। आबकारी आरक्षक की हमारी स्पेशल TEST SERIES है, अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं की तो कर लीजिएगा, काफी अच्छा स्पेशल ऑफर चल रहा है और गाइस काफी सारा कंटेंट यहाँ पर दे रखा है। हमने ये जो कंटेंट आपको यहाँ पर दिया था, इसके अलावा भी इतना सारा कंटेंट आपको यहाँ पर ऐड किया गया है कि आप खुद डेमो चेकआउट कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दी हमने। कोई डाउट है, कुछ क्वेरीज है तो आप हमें यहाँ पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। क्लियर है? फाइनली स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। हमारा पहला क्वेश्चन यहाँ पर निकल कर आ रहा है, द्रव्यमान m का एक पिंड वेग v से एक दीवार पर टकराता है और समान वेग से वापस उछलता है, इसके संवेग में परिवर्तन है, ये आपको बताना है। चेंज इन मोमेंटम आपको बताना है इसका कि इसके संवेग में क्या परिवर्तन होगा। तो गाइस द्रव्यमान m का एक पिंड वेग v से एक दीवार पर टकराता है और समान वेग से वापस उछलता है, तो इसके संवेग में परिवर्तन है। इस क्वेश्चन का जो सही जवाब रहेगा हमारा, इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब रहेगा किसके साथ में जाएगा हमारा सही जवाब, सही जवाब हमारा जाएगा माइनस टू एम वी। क्या जाएगा? माइनस टू एम वी हमारा फर्स्ट ऑप्शन इस फर्स्ट क्वेश्चन के साथ में, फर्स्ट ऑप्शन के साथ में हमारा सही जवाब चला जाएगा। क्लियर है? इस तरह से यहाँ पर क्वेश्चंस बनते हैं और काफी स्पेशल क्वेश्चंस यहाँ से आते हैं आपके एग्जाम में, जो कि हम आपको कवर करवा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है गाइस हमारा कि हवा में नियत ताप पर ध्वनि की चाल आपको बताना है। हवा में नियत ताप पर यानी the speed of sound in air constant temperature आपको बताना है। हवा में नियत ताप पर ध्वनि की चाल क्या होगी? तो ध्वनि की जो चाल है ये दाब में वृद्धि के साथ, दाब में वृद्धि के साथ समान रहती है। तो दाब में वृद्धि के साथ समान रहती है। हमारे यहाँ से क्या राइट आंसर जाएगा? ऑप्शन नंबर थर्ड इस क्वेश्चन का दाब में वृद्धि के साथ समान रहती है, थर्ड ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही जवाब चला जाएगा। अगला क्वेश्चन है गाइस हमारा, संरचना के स्तर देखे जा सकते हैं। संरचना के जो स्तर देखे जा सकते हैं, इस क्वेश्चन का सही जवाब बताना है। तो संरचना के जो स्तर देखे जा सकते हैं ये बहुकोशिकीय जीवों में देखे जा सकते हैं। तो बहुकोशिकी यानी मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म हमारा ऑप्शन नंबर थर्ड इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा। अगला क्वेश्चन है, wood is an example of, लकड़ी उदाहरण है किसका, ये आपको बताना है। लकड़ी उदाहरण एक आपको बताना है और इस क्वेश्चन का सही जवाब जो रहेगा ये काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए लकड़ी जो उदाहरण है ये अपारदर्शी है। क्या है? अपारदर्शी है। तो एक अपारदर्शी है, लकड़ी उदाहरण है एक अपारदर्शी। यहां से हमारा ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब रहेगा। गाइस हम अपारदर्शी वस्तुएं आपको थोड़ा सा समझा दें कि अपारदर्शी वस्तुएं क्या होती है। अपारदर्शी वस्तुएं वे होती है जो प्रकाश को स्वयं से गुजरने की अनुमति नहीं देती है, यानी प्रकाश उसमें से पास नहीं हो पाता है, गुजरता नहीं है। क्लियर है? और जब प्रकाश एक अपारदर्शी जो वस्तु होती है उसको प्रकाशित करता है तो कोई भी बिजली नहीं गुजरती है। कोई कई सामग्री अपारदर्शी होती है, कई तरह की सामग्री होती है इस तरह की जो अपारदर्शी में आती है। तो लकड़ी भी इसी तरह की सामग्री है अगर यहाँ से आप टार्च चलाएंगे या बिजली का कोई इलेक्ट्रिक चलाएंगे आप बिजली वगैरह, तो यहाँ पर अगर लकड़ी का गट्टा भी रख देना तो इधर यहाँ पर आपको रोशनी उसका प्रकाश दिखाई नहीं देगा, यानी ये जो है अपारदर्शी है पूरी तरह से। इस तरह से काफी सारी वस्तुएं होती है जो कि अपारदर्शी होती है, तो लकड़ी ही अपारदर्शी है, आप याद रखिएगा। ऑप्शन हमारा फोर इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा। विषाणु द्वारा जंतुओं में उत्पन्न होने वाला रोग आपको बताना है। तो विषाणु द्वारा जंतुओं में उत्पन्न होने वाला जो रोग है ये रोग है आपका फुट एंड माउथ माउथ। तो यहाँ से हमारा मुख तथा खुर रोग, ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा। यहाँ से ऑप्शन में आपको ये हिंदी भी नहीं देगा, कई बार मुख तथा खुर रोग नहीं लिखा होगा, लिखा होगा हिंदी में ही, ये इंग्लिश में फुट एंड माउथ लिखा होगा और हिंदी में भी आपको दे देगा फुट और माउथ रोग। क्लियर है? इस तरह से भी क्वेश्चंस बनते हैं, तो आप इंग्लिश भी आप जरूर याद करिएगा। क्लियर है गाइस? हमारे कुछ ऑनलाइन कोर्सेस है जिनके डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक डाल दिए, इन सभी के चेकआउट कर सकते हैं। पटवारी की स्पेशल TEST SERIES आबकारी आरक्षक के लिए, MP GK की टॉपिक वाइज TEST SERIES है हमारी, MP CURRENT अफेयर के लिए स्पेशल ई बुक है जिसमें दिसंबर वाली ई बुक हमने अपडेट कर दी है, अगर आपने चेकआउट नहीं किए कर लीजिएगा। दिसंबर तक की पूरी, जनवरी से दिसंबर तक की पूरी ई बुक अपडेट हो चुकी है, आप एक बार जो है चेकआउट कर लीजिएगा। इन सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, काफी अच्छा स्पेशल ऑफर चल रहा है, आप डेमो जरूर से चेकआउट कर लीजिएगा। एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया कर लीजिएगा, काफी अच्छा स्पेशल ऑफर चल रहे हैं सभी पर। इसके अलावा काफी सारा कंटेंट यहाँ पर एप्लीकेशन पर आपको मिलेगा। टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, जितनी भी करंट की अपडेट होती है वैकेंसी से रिलेटेड सबसे पहले यहीं पर हम आपको अपडेट करते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, चेकआउट कर लीजिएगा। और ये हमारा वीडियो कोर्स है, इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दी गई है। अगला क्वेश्चन है, जुगाली करने वाले पशुओं में आमाशय के कोष्ठों की संख्या कितनी है? जुगाली करने वाले पशुओं में आमाशय के कोष्ठों की जो संख्या है ये आपको बताना है। सही जवाब रहेगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा चार, यहाँ पर कोष्ठों की संख्या होती है जुगाली करने वाले पशुओं के आमाशय में कोष्ठों की। तो हमारा सेकंड ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा चार होती है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन है गाइस हमारा, अयस्क में मौजूद, अयस्क में मौजूदा रेत या मौजूद रेत, चूना पत्थर, चट्टानी सामग्री जैसे अवांछित धरती की अशुद्धता को क्या कहा जाता है? तो देखिए अयस्क में मौजूद रेत, चूना पत्थर, चट्टानी सामग्री जैसे अवांछनीय धरती की अशुद्धता जो होती है इसको जो कहा जाता है ये आघात्री इसको बोला जाता है। आघात्री इनको, आघात्री इनको बोला जाता है। हमारा सेकंड ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब आपका रहेगा। गाइस खदानों से जो प्राप्त होता है अयस्क आप सभी को पता ही है, और इसमें अत्यधिक मात्रा में मिट्टी, रेत, चूना पत्थर, चट्टानी मिट्टी सामग्री यानी अवांछनीय जो पदार्थ होते हैं, ये जो रेत वगैरह होती है, तो ये ज्यादा इसकी अशुद्धियां पाई जाती है जिसे गेंग या आघात्री बोला जाता है। तो अगर आघात्री वर्ड भी आपको ना मिले तो आप एक वर्ड याद रखिएगा गेंग, ये भी आपको दे जा सकता है ऑप्शन में। यहाँ पर आघात्री के जगह आपको गेंग भी मिल सकता था, तो याद रखिएगा गेंग या आघात्री दोनों में से इनको बोला जाता है, दोनों बोला जाता है इनको। और अयस्क में इन अशुद्धियां जो है उनको दूर करने की प्रक्रिया को क्या बोला जाता है? तो अयस्क का सांद्रण इनको बोला जाता है, अयस्क का सांद्रण इनको बोला जाता है, इन अशुद्धियों को दूर करना। तो याद रखिएगा काफी इंपॉर्टेंट है और इस तरह के क्वेश्चंस काफी ज्यादा रिपीट होते हैं। मानव में मेरु तंत्रिका की संख्या कितनी होती है ये आपको बताना है। तो मानव में मेरु तंत्रिका की जो संख्या होती है इनकी संख्या है इकतीस जोड़ी, इकतीस जोड़ी यहाँ से हमारा ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा। अगला क्वेश्चन है, अमोनिया के जलीय विलयन में क्या होता है? अमोनिया के जलीय विलयन में जो होता है ये होता है N H four plus and O H minus.
स्लैश यहाँ पर N H four plus three R O H minus, यहाँ पर ये आपका जो थर्ड ऑप्शन में दिखाई दे रहा है ये अमोनिया का जलीय विलयन होता है। तो ध्यान रखिएगा अमोनिया के जलीय विलयन में ये होता है। यहाँ पर थर्ड ऑप्शन हमारा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब चला जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एल्यूमिनियम का उपयोग खाना पकाने के बर्तन बनाने के लिए किया जाता है। एल्यूमिनियम के निम्न गुणों में से कौन सा इसके लिए उत्तरदायी है? इस क्वेश्चन का सही जवाब बताना है आपको, और यहाँ पर ये जो ऑप्शंस दे रखे हैं इनमें आपको क्लिक करना है। क्लियर है? तो यहाँ पर हमारा जो करेक्ट आंसर रहेगा, देखिए सही जवाब इस क्वेश्चन का जो रहेगा हमारा ये क्या रहेगा, ये देखिए इसमें हम पहले ऑप्शंस पढ़ते हैं। अच्छी उष्मीता चालकता होती है, एल्यूमिनियम की यहाँ पर बात की जा रही है गुणों की, तो इसमें अच्छी उसमें उसमें चालकता होती है, तो ये बिल्कुल हमारा सही जवाब रहेगा क्योंकि ये होती है। इसके अलावा सेकंड है अच्छी विद्युत चालकता होती है, है ना। उसके अलावा लचीलापन और उच्च गलनांक बिंदु। तो यहाँ से देखिए ये जो सेकंड वाला है ये तो आपका कट हो जाएगा क्योंकि ये नहीं होता है, और लचीलापन ये भी नहीं होता है, और इसमें हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है। तो यहाँ से हमारा फोर्थ सही जवाब रहेगा और पहला सही जवाब रहेगा। तो हमें यहाँ पर ऑप्शंस में मिलान करना है, तो यहाँ से हमारा पहला ऑप्शन ही करेक्ट आंसर हो जाएगा क्योंकि इसमें ही पहला और चौथा दे रखा है, जो कि हमारा फर्स्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा। अगला क्वेश्चन है गाइस हमारा, अगला क्वेश्चन है निम्न धातुओं में से कौन सा ठंडे और गर्म पानी के साथ प्रतिक्रिया नहीं करता है? निम्न धातुओं में से कौन सा ठंडे और गर्म पानी के साथ में प्रतिक्रिया नहीं करता है? इस क्वेश्चन का जो सही जवाब रहेगा ये रहेगा आपका, देखिए यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा एफ ई। अब देखिए यहाँ पर एफ ई ये क्या है, ये लोहा होता है, लोहा है ना, लोहा होता है, लोहा या लोहा इसको बोल सकते हैं, इसका आयरन भी बोला जाता है। तो याद रखिएगा इसको एफ ई से डिनोट करते हैं। और निम्न धातुओं में यानी ये जो धातु है एफ ई, इसमें से जो ठंडे और गर्म पानी के साथ में प्रतिक्रिया नहीं करता है तो ये नहीं करता है, बाकी कैल्शियम, मैग्नीशियम, नाइट्रोजन ये सभी करती है। याद रखिएगा काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित गुणों में से कौन सा धातुओं में आमतौर पर नहीं दिखाई देता है, है ना। धातुओं में आमतौर पर कौन सा जो गुण है ये दिखाई नहीं देता है, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा है। और इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा हमारा डलनेस यानी निसरता, निरसता जो ये गुण है ये आमतौर पर धातुओं में दिखाई नहीं देता है। हमारा थर्ड ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब आपका रहेगा। अगला क्वेश्चन है तांबा पदार्थ किसके साथ अपनी चमक खो देता है और हरे रंग की परत बनाता है? तांबा पदार्थ जो बनाता है हरे रंग की परत और अपनी चमक खो देता है, तो ये किसके कारण बनाता है ये आपको बताना है। सही जवाब हमारा रहेगा यहाँ पर मूल कॉपर कार्बोनेट, कार्बोनेट जिसको हम बेसिक कॉपर कार्बोनेट भी बोलते हैं। हमारा इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फोर इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा। तांबा पदार्थ मूल कॉपर कार्बोनेट की के साथ अपनी चमक खो देता है और हरे रंग की परत बनाता है, तो हमारा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है गाइस हमारा, सभी खाद्य श्रृंखलाओं में प्रथम कड़ी आपको बताना है कौन सी है। तो सभी खाद्य श्रृंखलाओं में अगर हम बात करें कि पहली कड़ी कौन सी है, तो पहली कड़ी आप सभी को पता है ग्रीन प्लांट्स होते हैं। ग्रीन प्लांट्स यानी हरे पादप ही पहली कड़ी खाद्य श्रृंखलाओं में पाई जाती है या होती है। तो हमारा थर्ड ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़े इससे पहले बता दें नेशनल करंट अफेयर पूरा हम इस चैनल पर कवर करवा रहे हैं, तो अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक डाल दी है। अगला क्वेश्चन है, एक किलोग्राम द्रव्यमान एक जूल की गतिज ऊर्जा रखता है, तब उसकी चाल क्या होगी ये आपको बताना है। एक किलोग्राम द्रव्यमान एक जूल की गतिज ऊर्जा रखता है, तब उसकी जो चाल होगी ये होगी 1.4 point ms minus one. यहाँ से हमारा ऑप्शन फोर ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब रहेगा। अगला क्वेश्चन है गाइस, सोडा एसिड से आग कैसे बुझ जाती है? सोडा एसिड से जो आग बुझती है ये इसलिए बुझती है क्योंकि हवा की आपूर्ति हवा की जो आपूर्ति है ये काटने पर, हवा की आपूर्ति काटने पर cutting the supply of air, हवा की आपूर्ति ये काट देता है और इसलिए जो है इससे आग बुझ जाती है सोडा एसिड से। तो यहाँ से हमारा ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है? अगला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, एक विद्युत अपघट्य है, एक विद्युत अपघट्य क्या है ये आपको बताना है। सही जवाब इस क्वेश्चन का क्या रहेगा? एक द्रव्य जो धारा का चालन कर सकता है, एक द्रव्य जो धारा का चालन कर सकता है, यह एक विद्युत अपघट्य है। यहाँ से हमारा थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब रहेगा। अगला क्वेश्चन है, जीन की संरचनात्मक इकाई बनी होती है। जीन की संरचनात्मक जो इकाई बनी होती है ये किस चीज की बनी होती है ये आपको बताना है। सही जवाब रहेगा डीएनए की। डीएनए हमारा ऑप्शन थर्ड, ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब रहेगा। गाइस आप सभी को बताइए डीएनए को डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड बोला जाता है। तो न्यूक्लिक जो डीएनए है इससे ही जीन की संरचनात्मक इकाई बनी होती है। डीएनए जीवित कोशिकाओं के गुणसूत्र में पाया जाता है और यहाँ पर ये पाए जाने वाले तंतुनुमा अणु को ही डीएनए ऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड या डीएनए बोला जाता है। इसमें आणविक कूट निबद्ध होते हैं। इसके अलावा डीएनए अणु की संरचना घुमावदार सीढ़ी की तरह होती है, आपको पता होना चाहिए। डीएनए का एक अणु चार अलग अलग वस्तुओं में से बना होता है जिसे न्यूक्लियोटाइड जो होता है ये कहते हैं। तो याद रखिएगा डीएनए के चार जो डीएनए का एक अणु चार अलग अलग वस्तुओं से बना होता है और इसे क्या कहते हैं, न्यूक्लियोटाइड उसको बोला जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, जब एक वस्तु द्वारा तय की गई दूरी समय से समय के सीधे समानुपाती हुए इसे निम्न में के साथ गतिशीलता कहा जा सकता है। जब एक वस्तु द्वारा तय की गई दूरी समय के सीधे समानुपाती है इसे निम्न के साथ गतिशील कहा जा सकता है। तो इसे कहा जा सकता है नियत चाल कहा जा सकता है, कांस्टेंट स्पीड। यहां से हमारा ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा। अगला क्वेश्चन है गाइस, ग्रेट बियर क्या है? ग्रेट बियर is a, ये क्या है? क्लियर है? तो ग्रेट बियर जो है ये एक तारामंडल है, एक तारामंडल ये हमारा होगा। तो यहां से सेकंड ऑप्शन के साथ में करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रिक आयरन में माइका सीट्स का उपयोग किया जाता है, क्यों किया जाता है? इलेक्ट्रिक आयरन में माइका सीट का उपयोग क्यों किया जाता है ये आपको बताना है। इसका उपयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि माइका जो होती है विद्युत की, विद्युत का कुचालक होता है। तो माइका विद्युत का कुचालक होता है, विद्युत का कुचालक है, लेकिन उष्मा का अच्छा चालक है, इसलिए इसका जो उपयोग किया जाता है, इसका जो यूज किया जाता है ये इलेक्ट्रिक आयरन में किया जाता है। ध्यान रखिएगा, माइका सीट्स का यूज किया जाता है क्योंकि माइका विद्युत कुचालक है और उष्मा का चालक होता है। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। वन निम्न का एक उदाहरण है। वन किसका उदाहरण है ये आपको बताना है। तो वन एक पारिस्थितिकी तंत्र है। यहाँ से हमारा ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा। अगला क्वेश्चन है, चंद्रमा का आकार प्रतिदिन क्या क्वेश्चन है हमारा? चंद्रमा का आकार प्रतिदिन बदलता है, क्यों बदलता है, इसका कारण आपको बताना है। चंद्रमा का आकार प्रतिदिन बदलता है, ये इसलिए बदलता है, हम चंद्रमा का वह भाग देखते हैं, हम चंद्रमा का देखिए हम चंद्रमा का वह भाग देखते हैं जिससे सूर्य का प्रकाश परावर्तित होता है, जिससे सूर्य का प्रकाश परावर्तित होता है, इसलिए इसलिए चंद्रमा का जो आकार है प्रतिदिन बदलता दिखाई देता है। तो हम चंद्रमा का वह भाग देखते हैं जिससे सूर्य का प्रकाश परावर्तित होता है। हमारा फर्स्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा। मनुष्य की आंख का वह भाग जो मंद एवं तीव्र प्रकाश के प्रति संवेदन संवेदी होता है। मनुष्य की आंख का वह भाग जो मंद और तीव्र प्रकाश के प्रति संवेदी होता है, वो आपको बताना है। इस क्वेश्चन का जो सही जवाब हमारा रहेगा ये रहेगा सलाका, सलाका एवं शंकु, रोड्स एंड कॉन्स। यहां से हमारा सेकंड ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब चला जाएगा। मनुष्य की आंख का वह भाग कौन सा है? सलाका एवं शंकु, जो मंद एवं तीव्र जो तीव्र जो प्रकाश होता है इसके प्रति संवेदी होता है, तो ये आपका सलाका एवं शंकु है। अगला क्वेश्चन है, पादप कोशिकाएं सामान्य रूप से पशुओं की कोशिकाओं से बड़ी होती है। पादप कोशिकाएं सामान्य रूप से पशुओं की कोशिकाओं से बड़ी होती है, इसका संभावित कारण क्या हो सकता है ये आपको बताना है। इसका जो संभावित कारण होता है यह रिक्तिका होता है, वोक्यूल इसका वोक्यूल इसका कारण होता है। हमारा फोर्थ ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा। पादप कोशिकाएं मानना सामान्य रूप से पशुओं की कोशिकाओं से बड़ी होती है, इसका जो संभावित कारण है ये रिक्तिका ही होती है। अगला क्वेश्चन है, ऊन से दूषित पदार्थों के समाशोधन को क्या कहा जाता है? ऊन से दूषित ऊन से दूषित पदार्थों के समाशोधन को अभिमार्जन बोला जाता है। अभिमार्जन यहां से हमारा थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रत्येक वृक्क रिक्त स्थान कहलाने वाली लगभग लाखों छोटी नलिकाओं से बना होता है। प्रत्येक वृक्क रिक्त स्थान कहलाने वाले लगभग लाखों नलिकाओं से छोटी नलिकाओं से बना होता है, तो इनको नेफ्रॉन्स बोला जाता है और वृक्काणु हम हिंदी में इनको बोलते हैं। हमारा फोर्थ ऑप्शन सही जवाब रहेगा। प्रत्येक वृक्क नेफ्रॉन्स कहलाने वाली लाखों छोटी नलिकाओं से या प्रत्येक वृक्क वृक्काणु कहलाने वाली लगभग लाखों छोटी नलिकाओं से बना होता है। तो याद रखिएगा हमारा फोर्थ ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब चला जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा शब्द उन जीवों के लिए प्रयुक्त होता है जिनके शरीर के बाएं तथा दाएं अर्धांग का डिजाइन समान होता है? ये आपको बताना है। इस क्वेश्चन का जो सही जवाब रहेगा ये रहेगा द्विपार्श्व द्विपार्श्व समामिति। यहां से हमारा ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा। देखिए ये जो जीव होता है कौन सा शब्द उन जीवों के लिए प्रयुक्त होता है, तो द्विपार्श्व सममिति ये शब्द है उन जीवों के लिए प्रयुक्त होता है जिनके शरीर के बाएं बाएं तथा दाएं अर्धांग का डिजाइन समान होता है, उनके लिए द्विपार्श्व सममिति शब्द का उपयोग होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन सा एक एक कोशिका का नहीं बना हुआ है, है ना, कौन सा एक एक कोशिका का नहीं बना हुआ है? तो गाइस इसमें से स्पाइगोइरा जो है, स्पाइरोगाइरा, स्पायरो स्पाइरोगाइरा, ये आपको नाम याद रखना है, स्पाइरोगाइरा, तो देखिए निम्न में से यानी स्पाइरोगायरा जो है ये एक एक कोशिका का नहीं बना हुआ है, एक कोशिका का नहीं बना हुआ है, याद रखिएगा स्पाइरोगायरा हमारा फोर्थ ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब रहेगा। अगला क्वेश्चन है, खगोलीय पिंड इसकी मदद से रात में देखे जा सकते हैं। खगोलीय पिंड रात में देखे जा सकते हैं, ये आप सभी को पता है। अब ये किसकी मदद से देखे जा सकते हैं? तो ये दूरबीन की मदद से देखे जा सकते हैं, टेलीस्कोप की मदद से। हमारा सेकंड ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब रहेगा। याद रखिएगा खगोलीय पिंड किसकी मदद से, तो दूरबीन या टेलीस्कोप की मदद से रात में देखे जा सकते हैं। सेकंड ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा। गाइस इस वीडियो में हमने टॉप थर्टी क्वेश्चंस कवर कर लिए हैं और गाइस ये जो क्वेश्चंस हम साइंस के कवर करवा रहे हैं ये PYP PATTERN पर है और साइंस में सबसे ज्यादा क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, आपको पता होना चाहिए। ये सेम टू सेम क्वेश्चंस आपको एग्जाम में जरूर से देखने को मिलेंगी और अगर ऐसा ही क्वेश्चंस देखने को ना मिला तो क्वेश्चन इस तरह से देखने को मिल जाएगा कि दूरबीन किसके लिए यूज किया जाता है। तो इससे खगोलीय पिंड को रात में देखा जा सकता है, यानी दूर की वस्तुओं को देखने के लिए यूज किए जाते हैं। इस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, क्वेश्चन का पैटर्न चेंज होगा बट क्वेश्चंस यही आपके एग्जैक्ट क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेंगे। पूरा आपका पीवाईपी है, एनसीईआरटी बेस्ड है, हम पूरी आपके लिए कोशिश कर रहे हैं, बट आप भी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि हमें सपोर्ट मिले, मोटिवेशन मिले और अच्छे से अच्छे वीडियोस आपके लिए हम लेकर आए। हमारे कुछ ऑनलाइन कोर्सेज है जैसे कि पटवारी की, आबकारी की, इन सभी को आप चेकआउट कर लीजिएगा। आबकारी, इसके अलावा करंट अफेयर है हमारी और वीडियो लेक्चर भी है हमारा, वीडियो कोर्सेज, इन सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, चेकआउट आप कर लीजिएगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा, कैसा नहीं लगा और हमें जरूर से बताइएगा ताकि हमें सपोर्ट मिले और पता भी चल पाए कि आपको वीडियोस पसंद आ रहे नहीं आ रहे। आपको और कोई सा वीडियो चाहिए वो आप हमें कमेंट में कमेंट करके बता सकते हैं। बस आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें ताकि हमें सपोर्ट मिले, मोटिवेशन मिले और आपके लिए एक से बढ़कर एक वीडियोज हम डेली लेकर आते रहें। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही गाइस, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टडी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।